हेलो स्ट्रेंट्स मैं अब्जेक्सना एक बार फिर स्यासरी का स्वाथ करता हूँ हमारे सेनल अब्जेक्सना प्रेक्टिकल प्रोग्रामिंग टिटोरियल में सी प्लस प्लस के स्रीज में एक लास 17 था है और हम देख रहे है आज का टॉपिक रिफ्रेंस भैरियेबल इसका हम पूरा डीब एंड प्रेक्टिकल स्टडी करेंगे आज आखी रिफ्रेंस भैरिवल सी प्लस प्लस में लाया क्यों गया ओके C++ में reference variable आजाने से क्या हमें सहल्यत मिल गई और कैसे हम reference variable का यूज करते हैं reference होता क्या है ये सब्सक्रान करेंगे C++ में यहां अपने ID पर है और आज कर जो हमें class देखना है वो है demo reference reference variable की बात कहे है तो सबसे पहले variable होता क्या है यह जान ले तो variable एक ऐसा memory location होता है जहां कुछ value को हम store करते हैं okay variable के types की बात किया है तो यह तक हमने c में पढ़ा था normal variable pointer variable okay दो type के variable को हमने already पढ़के रखा हुआ है तो मैं बात करता हूँ int a यह क्या है तो यह नॉर्मल variable है अब बताया था क्या variable होता है क्या है वेडरी वेले एक memory location होता है जिसमें कुछ value का हम इस्टोर करते है सपोर्च ए में हमने हैंडेट को डाला sorry हैंडेट के जगह equal to ले लिया यस तो यह में हमने हैंडेट को डाला तो यह एक इंटियर डाइब का variable हो गया जिसमें कुछ value stored है है जो एक normal variable है सी में हमने एक और variable देखा था वो था पॉइंटर वेरीबल पॉइंटर वेरीबल होता क्या था अगर हम किसी वेरीबल का काम है किसी डूसरे बहरीबल के जो सेम ड़्या टाइब के इसके अड्रेस को हम जैसे अप्य हम उपर में देख रहा है इंट ए इंट ए चो कि एक इंटीजे टाइप है। Okay जो कें इसम घेडे ठेक्ट स टोड यहाँ के साथ किय स्टोड डियर्ट करका सकते हैं क्योंकि यह सेम डियर्टalay टाइप कहे रहा। तो पी इक्वल टू एड्रेस ओफ ए ऐसे श्रों करते हैं यह सब सी में पड़ शुके मैं सबको रिकॉल करवा दिया हुआ और उसका अगर हमें वैलू चाहिए था इससे होता था क्या तो पी में एका एड्रेस आता था सपोज एक एका एड्रेस हम सपोज एका एड्रेस सपोज 1001 है सपोज ओके हैं देका इड्रेस सपोज 1001 हम ने दिया है तो ये जो पॉइंटर बी है तो पॉ मुइंटर बी कभी अपना कोई एड्रेस होगा लेकिन इस पॉइंटर सबकर के है mä시면 हमने यहाँ डाला है एक address हैं तो होगा क्या इसमें पी में किस geographल Nicole गय तो होगा क्या इसमें पी में किसका address गया क्या है तो पी gwी में एक अड्रेश हमारा गया है चाहते हैं जाहते है देखने चाहते है जो यह सब सिप्ह इस सकते है तो ऐसा करने से हमें जो एलस राता था वो कितना रहता यह तो यह सब भी पॉइंटर के बार में आप कर चुके मैं इस पर अगे नहीं जा रहा हूँ अगर आप चाहते पॉइंटर का वीडियो देखना तब कमेंट करें मैं उसका वीडियो बना के आपको बताऊंगा पॉइं प्लस प्लस में है तो यह इस्पेसल भैरिवाला सी प्लस प्लस की ठिक इसे लिखते कैसे फ्लों से दाने इंट एड्रेस ऑपरेटर के साथ कोई भी आडेंटिफायर नेम ए हमने हमने अभी पी लिखा ठिक जो कुछ दिपल पॉइंटर बनाया था सिंसे मुरही कर दिया अगर गया आगर यह होता है और फिक रही वह यह को हमेसा किसी दूसरे一樣 के साथ इनिसलाइज करना पड़ता है यह समयH लिए था यादि इंद उसके वाई एड्रेस ऑपिटर के साथ पी एक्वाल टू किसी दुसरे वैरीबल को इसलाइज करना था ऐसे करकर करके हम रिप्रेंज मेरीबल को डिकलर करते हैं ठीक तो रिफ्रेंस वैरिवल अब यह काम मतलब है कि यह करता कैसे वर्क है तो रिफ्रेंस वैरिवल है वह एक तरीके का इलियाज जैसा काम करता है सपोर्ज मेरा नाम अभिशेख है तो अभी और अभिशेख दोनों ही सेम बंदे का नाम है या तो अभी को कॉल करो तब मैं आओंगा या अभिशेख को कॉल करो तब मैं आओंगा तो इस सिच्वेशन में यह एक एलियाज हो गया जो अल्टरनेटिव नेम वर्क एक ही है उस तरीके से हम चाहते है इस तरीके से अल्याज बनाना तो हम इस तरीके से अल्याज बना सकते हैं मतलब अभी पी में एड्रेस सेम है किसका जो हैं जो एक एड्रेस है सपोर्ज यहां एक एड्रेस हमने लिखा था वन थाउजन वन तो सेम पी का भी एड्रेस अपनका वन थाउजन वन हो एड्रेस सेयर करने का करता है तोड़ी से इस तरीका जो हमने बनाया है एलियास तो यह सेम लोकेशन को एड्रेस करता है अफ़ासा और मैं डीप्ती बताना चाहरा हूँ कि यहां है क्या यहां एक हैंडेट एक कॉंस्टेंट वैलू है जो किसी वैरीवल में स्टोर है तो इस वैरीवल को सपोर्च माने एक घर घर है तो घर का तो कुछ एड्रेस होगा उस घर का एड्रेस क्या है वन थाउजन वन क्लियर है इस घर के एड्रेस वन थाउजन वन है और मैं इसी एड्रेस को डे दिया हूँ पी के पास जो यही अड्रेस है वही P है रिफ्रेंस किसका रिफ्रेंस है इस A का रिफ्रेंस है मतलब 1001 जो A है वही रिफ्रेंस आ गया इस P के पास clear है तो अब हम जब भी C out P करेंगे इसमें कुछ भी हमें कोई भी ऐस्टिक वैस्टिक लगाने के ज़र्वत नहीं है direct C out और P करेंगे तो हमें हैंडेट पील्ड होगा चली से हम करके देखते हैं सब कुछ लिखाए हुआ है बस प्रोग्राम पर टाइप कर लेते हैं लॉए इंपलिओ आयो श्ट्रीम ये दो महीं रफाल हम लेंट रोट का लिया और यह हम लिकरेंग हैं मेल यह बैसल श्टार्ट क्लियर एसकी ना अब तो यह लाड एसकी आर आर एसकी आर एपियर डिया और मुझे गेच फंसन लागा के रिटर इस्ट्रीट में बस चाल ल तो यह लगाया और रिटर्न जीरो यस कंपाइल करता हूं और रन किया कंपाइल किया देखी हैंड़ प्रिंट हो गया बहुत क्लियर है समझ में आ रहा है मतलब कि जो रिप्रेंस वहरीवल है वह सेम एड्रेस को बताता है इंडिकेट करता है इससे मेरे memory को save करने का काम होता है यनिमीज मेमोर्य हम सेद कर सकते हैं कैसे कर सकते वो आफ अप मैंसा और ट्रप्लार को प्रोगाम मज़ी चलोगा वह समझ में रचलाईगा अब मैं आजको कुछ यूनिक श्री बता रहा हूं कि अगर बात की जाए एक करेक्टर की सब्सक्राइब यहां लिखा बैक्सलेस एंड बैक्सलेस एंड क्या है एक स्पेशल करेक्टर है जिसे हम इसकेप सिक्वेंज बोलते है जो लाइन चेंज करने काम आता है ओके तो इस एन जो चीज है यह तो कहीं डिफाइंड होगा ना सी में सी के प्रोग्राम यह सी प्लस प्लस के हमारे जो इसमें कहीं पर तो यह डिफाइंड होगा जो बैक्सलेस एंड जब भी आए तो आप इसका मतलब लाइन चेंज करना समझें तो यह जो बैक्सलेस एंड है वह कहीं ने कहीं memory में होगा किसी memory में and memory में होगा तो मतलब क्या वो एक variable में stored होगा लेकिन उस variable के बार में हम जान नहीं रहे है okay तो ऐसा हम चाहर रहे कि backless end का हम reference मनाना जब भी कभी हम program में उस reference को यूज करें तो automatically backless end print हो जाए तो suppose हम इसा मैं clear कर रहा हूँ और यहां मैं लिख रहा हूँ चुकि backless end care type है okay तो इस care type में मैं यहाँ A नाम दिया मैं A नाम मैं A लिखू तो वह backless end हो जाए तो यह को मुझे reference माना पड़ेगा reference A मतलब यह किसी address को ले मतलब की same address को share करे किस्ट का हम हमने syntax देखा था कि character मतलब डेटा टाइप reference variable और यहां variable name तो यहां क्या बताए कि यह जो backless end जो है यह variable नहीं है नहीं यह तो कोई character है तो यह बट इस character के बाड़े में तो कहीं defined है किसी variable में तो वही variable सपोज मानी यह variable है उसका उसका जो उसका variable को indirectly manipulate कर रहा है और इस A में डाला है तो ऐसा करने से यह जब कभी हम A को यूज करेंगे तो लाइन चैंज करेगा सब्सक्राइब मैं दिखा रहा हूं आपको खरके मैं यहां किसी string को लिखता हो indi India लिखा ओके और हाँ एक को यूज कर रहा हूं लाइन चैंज करने के लिए और मैं दूसरा इंडियन लिखता हूं इंडियन एंडियन ऐसे करते और आट पूड़ते हैं तो क्या होगा इंडिया लाइन चैंज होगा तब इंडियन प्रिंट करेगा रं करता हूं इससे अज़िए रं किया हमने तो इंडिया इंडियन तो लिए लेकिन देखे यहां में चाहिए उन्ट करेगा आपको एक वार्णिंग वार्णिंग क्या बोला टेंबड़ी यूज इन इस इस एक को आप टेंबड़ी तक यूज खरता है यानि बैक लेस एन इसी प्रोग्राम तो यह भी हमने समझा कि जो बैक्सलाइस एन वो किसी ना किसी मेमरी के जगह पे होगा उस मेमरी को हम इस तो इस वीडियो को अगें आगें नेक्श मैं बता रहा हूं कि रिफरेंस वैडिवल आखिर प्लस प्लस में आया क्यों ठीक है तो इसके लिए मैं आपको एक प्रोग्राम मना करता हो हो काल वाई रिफरेंस रखेंस की आश्के बारे में एक प्रोणाज़ पुछा हता अपने कौल वाई रिफरेंस सुना होई qualityI कि बाइब से पास करने का मतलब हम उसे एक कंपी करके देते हैं यह होता है मैं दो पर मतला कॉल अगर हम करेंगे तक बास करेंगे यहां कोई भी चेंजेस में के प्रोग्राम में सो नहीं व Edu नहीं प्रोग्राम को ठाल रहा हूए हुँ यहां अगर मैं एक वैरियेवल लेता हूँ ये नाम का और ए निया में 1 रखा और और एक function call कर रहा हूँ INCREAS increase increase नाम का function call किया और इसमें मैं A को pass कर रहा हूँ Okay, then after मैं चाहता हूँ A के value को print करूँ C out A लिखा तो हमें अब काम बच गया क्या इस इस function को define करना तो मैं इस main के ऊपर define कर देता हूँ तो यहां लिखते हैं white ओहो यहां दो पचला गया कोई बात नहीं यहां लिखता हूँ वाइट हों सह इंक्रीज हाई एन सी और इस इंक्रीज इसमें ए आ रहा है ए मेरा किस टाइप का इंडिया टाइप कदम ने इंड लिखा तो मैंने बताया क्या चलिख रहे हैं मैं बताया इसका रिफ्रेंस हम लेंगे रिफ्रेंस बैरीवल लेंगे के ए और अभी बाइब और समझाता हो आपको दूसे पर मैं तो लुक्रीं कर दूए इक वर्टू ए प्लस टूहेंड़ प्स अनि मैं डिफिनिस अनि यह हो गया तब क्या होगा मताता हूं मैं यहां ए में वन है एक कॉल होगा क्लों कर दिफिन पार गार दिफिन पार ता मतलब क अता है क्या तो मतलब एक का अगर एक ऐड्रेस अगर में 2011 है तो यही एड्रेस सेम सेयर हो गया इसके साथ इस एक के साथ तो इसका भी है डिस आगा है 2014 अपर में कडाऊ जाहां घर सब्सक्राइब जा ही, यह ज़ Links करेंगें है। यह पर कॉकर देता ओंडे सुर्खे醒 682 मों थाय जित है सब्सक्राइब टीकए कार देज दो 141 प्लकिनों सब्सक्राइब कंड छूका है में क्या है मेरे पास अचुकि 2011 जो एड्रेस है उसके अंदर मेरा वैलू आ गया दोस्वा एक इस स्टेटमेंट की चलने से तो दोस्वा एक इस मेमरी में है तो यहीतर मेमरी यहां से कॉपी हुई तो इस में जब हम सी आउट करेंगे तो जो यहां कल्कुलेट हुआ है दो सो है वहीं सो करेगा दो सो एक रिमेंसे वहां करके दिखाता हूं रण किया रहे टू हैंड़ेट वन तो इसे बोलते हैं कॉल्वाय रिफ्रेंस का यूज हम कहा करते हैं जब कभी हमें म किसी फंक्षन में हो उस फंक्षन का चेंज हमें में में भी चाहिए तो हम कॉल्वाय रिफ्रेंस का यूज करते हैं जैसे में हमें हमें चाहिए था जो भी इंक्रीजमेंट हो इस ए में ठीक वह मैं प्रिंट करूं अपने में फंक्षन में तो आ जाए एक्ष्वल में क्या होता है कि हम जिस वेडीहल का यूज करते हैं तो उसी फंक्सन तक इसको डॉप रहता है धूश्त-धर फंक्चन में उस Prosekind Coleman का काम नहीं कर सकते हैं बैर कको को यह था क्लश्यम्हकर रेफरेंस हैं तो यह मैं Self नहीं के जूबत की हो पड़ी तो इसका मैंने बताने का हिरान था कि कॉल गए रिफ्रेंस में हम प्री मींटिव डाट को पास कर रहे हैं यह क्या है औब जेक्ट पर वरक्रना तो अब जेक्ट तो मेरा प्री मीवीटिव डिया टाइब नहीं है वह यूजर डिफाय्टर टाइब है तो उसके लिए हम वहां पॉइंटर का यूजड़ नहीं करपाते हैं ठिक वहां भी बहुत क्यूज़ कर सकते हैं सबसे सिम्पल वे जो हमें दिया गया है पॉइंटर टाइूज्स के भ्षण के लिए कि हम रिफ्रेंश बेस करतें आइके है कि रिफ्रेंश हम ऑब्जेट बना सकते अफने रिफ्रेंश के औब यू ब्रीफ ग्या äंक कुण तब बताया था उस वीडियो में जहां पर हमने copy constructor का यूज़ किया तो copy constructor के case में हम क्या करते थे किसी किसी object का duplicate अगरा हम चाहते हैं सिर्पर सिर्फ copy करना जो एक object में है same to same उसी object का हम copy बनाना चाहते थे तो हम वहाँ पर वहाँ पर reference of object का यूज़ करते थे अगर आप इस वीडियो को देखता चाहते है तो मेरे copy constructor वाले वीडियो को देखे वहाँ आप इस वीडियो को और उस copy constructor वाले वीडियो को दोनों को एक साथ देखे तब आपको पूरा सभज में आ लगा कि हम C++ में क्यों यूज़ करते है रिफ्रेंस वारीबल का तो C++ की जो इस concept है इसमें reference variable बहुत important role play करता है क्योंकि हम हम इससे reference object बना सकते है reference की concept से reference same address को share करता है उसके से हम primitive वाले जैसे काम करें थे वैसे ही काम object के साथ भी करना start कर दिये ओके तो I think आपको यह बात सब क्लियर है जोकि reference होता क्या है यह share करता है same same address को memory बचाता है ओके call by reference कैसे बनाते है वह हो गया इसका use कहां करते है इसका यूज कहां करते है वहाँ हमने इसका use देखा है reference objects का reference variable आई है तो अगर आप फिर भी चाहते है कि इसका मैं आपको notes provide करूँ तो आप comment करे मैं इसका पूरा notes बना करके आपको वहाँ clearly बता दूगा आपके example अभी उसे क्या लिखना है क्या से लिखना है और वहां आपको theoretically पूरा समझा दूगा diagram के साथ अगर आप चाहते है ऐसा तो comment दूसन में comment करें ठीक तो तो I hope आप आज की वीडियो से पूरे clear है कि रिफ्रेम्स variable क्या होता है और भी कुछ प्रोग्राम को देखें अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसे एक लाइक करें अपने फ्रेंद के साथ से एर करें कि बिल्कुल free of cost है साथ इस साथ कि अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमें अच्छलों को सब्सक्राइब ज़र करें थैंक्स फ़र वाचिंग